PLATFORM channel पर दिल्ली पुलिस के सभी भावी सिपाहियों का स्वागत है। रीजनिंग सेट नंबर पंद्रह, सात बारह दो हज़ार बीस शिफ्ट फर्स्ट में जो आपके पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए हैं, इन्हें मैं आपको ट्रिक अप्रोच के साथ सोल्व करना सिखाऊंगा। साथ के साथ आपको आठ से लेकर दस चैप्टरों के कॉन्सेप्ट ट्रिक अप्रोच के साथ आपके माइंड में सेट करूंगा। मैक्सिमम स्टूडेंट की जो रीजनिंग में प्रॉब्लम होती है, दो होती है। प्रॉब्लम नंबर वन, टाइमिंग, समय बहुत ज़्यादा लग जाता है क्वेश्चन सोल्व करने में। नंबर दो प्रॉब्लम होती है कि क्वेश्चन आने के बावजूद जब आंसर की चेक करते हो, आपके दो, आपके सात से लेकर आठ क्वेश्चन एग्जाम में गलत हो जाते हैं। इन दोनों प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं आपको आज की क्लास में दूंगा। कंप्लीट क्लास देखना। हमारा टारगेट है पच्चीस में से पच्चीस नंबर लेकर आना। उसके लिए दो बातों का विशेष ध्यान रखना है। नंबर एक तो आपका ऑप्शन काटना सीखना है। ऑप्शन ना रीजनिंग में चिल्ला चिल्ला के बोलता है कि मैं गलत हूँ, सिर्फ आपको देखना आना चाहिए। अब तो आप भावी सिपाही बनने जा रहे हो, चोर को देखते ही पता करना है कि ये आपका चोर है और वो आपका ऑप्शन कौन सा गलत है, देखते ही बताना है। नंबर दो, क्वेश्चन पढ़ना सीखना है। क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ती टाइम वेस्ट ना करते हुए डायरेक्ट आंसर देते हुए चलना है। क्लास स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, उस विकल्प आकृति का चयन कीजिए जो दी गई आकृति में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगी। जब आपके सामने इस, इस चैप्टर में आपको एक खाली स्थान देगा या आपको वो आयत में देगा, वर्त में देगा, जब वर्त में दे रखा है ऐसे ही डायग्राम बना के चलना है, ऐसे बना लीजिएगा। अब क्या हो रहा है, ये आकृति पूरी करनी है। एक लाइन ये खींचते हैं यहाँ पर, एक लाइन दूसरी खींचते हैं, एक थर्ड लाइन खींचते हैं। अब ये देखो सेम टू सेम आकृति कौन सी है। देखो डी तो अपने आप बता रहा है मैं गलत हूँ, ये तो आपका गलत है बिल्कुल। इसके बाद आपका ए क्या कह रहा है, ये सीधी, ये सीधी बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है, ये आपके वर्त में, मैं भी गलत हूँ। इसके बाद बचा कौन सा आपका बी। बी देखो ये वाली लाइन ये भी कह रहा है मैं भी गलत हूँ। सी चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है कि मैं सही हूँ, मुझे टिक कीजिए, इसलिए हम सी राइट, राइट आंसर लगाएंगे, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट, सभी क्वेश्चन चिल्ला चिल्ला के आंसर देंगे, सिर्फ आप देखने वाले होने चाहिए। सामान्य रूप से ज्ञात तथ्यों पर ध्यान देते हुए निम्नलिखित कथनों को पढ़ें और दिए गए चार विकल्पों में से वेन आरेख को चयन कीजिए। चलो कथन क्या कह रहा है, सभी मार्कर, सभी मार्कर एम बोर्ड है। मैं आपको कथन निष्कर्ष का एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूं। जब बात करते हैं सभी की, सभी की बात करते हैं, सभी हमेशा आता है अंदर। यदि बात करते सभी आता है अंदर, कुछ आता है बाहर, ध्यान रखना। एग्जाम्पल लेके बताता हूं मैं आपको। आपको मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूं कि सभी छात्र, सभी छात्र कक्षा में है, छात्र जो है कक्षा के अंदर होंगे, ध्यान रखना सभी अंदर होते हैं। यदि मैं बोलता कि कुछ छात्र मैदान में है, कुछ छात्र मैदान में है, तो कुछ छात्र आएंगे खाली, ऐसा करके आ जाएगा। दोबारा मैं दूसरा डायग्राम बना के दिखा रहा हूँ। सपोज करो छात्र, अब मैं बोला कि कुछ छात्र मैदान में है, कुछ छात्र मैदान में है, जब कुछ आएगा तो थोड़ा सा टच होएगा और जब सभी कहेगा तो वो आपका अंदर बनेगा। चलो अब देखते हैं, डायरेक्ट आंसर देंगे, इनसे मुझे कोई मतलब नहीं है कौन से आपकी आकृति है, कौन सा क्या है, डायरेक्ट मैं आंसर दूंगा। देखो सभी मार्कर बोर्ड है, मार्कर को एमसीडी नोट किया, ये आपका मार्कर है। इसने क्या बोला है, सभी मार्कर बोर्ड है। जब सभी है तो अंदर आएगा, ये आपके बी के अंदर आ जाएगा, बोर्ड के आपके अंदर ये आ जाएगा। इसके बाद क्या बोल रहे हैं, बोल रहे हैं सभी बोर्ड प्रिंटर है, ये बी पी के अंदर आ जाएगा, सभी बोर्ड क्या है प्रिंटर, या आपके पी के अंदर। अभी देखिएगा कौन सा ऑप्शन आपका ठीक है, option A, option D, option C. देखो बी तो गलत है आपका, सी भी बिल्कुल गलत है आपका, डी भी बिल्कुल गलत है। हमारे जैसा डायग्राम कौन से है, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर ए है, जो कि आप हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question, question number third, उस वेन आरेख का चयन कीजिए जो निम्नलिखित वर्गों में संबंध स्पष्ट संबंध को सर्वश्रेष्ठ निरूपण करता है। पुरुष, पुरुष बना ली, पुरुष फार्मिस्ट भाई, जो भाई है ना भाई, भाई जो आए वो आपका क्या होगा, भाई पुरुष, भाई तो आपका जो होगा पुरुष तो होगा ही होगा, निश्चित है जी। भाई जो होगा आपका पुरुष तो होगा ही, महिला थोड़ा होगा भाई, ठीक है जी। लेकिन क्या बोल रहे हैं, फार्मिस्ट भी होगा। फार्मिस्ट बनाने के लिए क्या करेंगे, इसे थोड़ा टच कर देंगे। फार्मिस्ट डायग्राम कौन सा बना आपका, क्या आपका ऑप्शन नंबर ए? नहीं जी। ऑप्शन नंबर बी, बी आपका इसलिए नहीं है क्योंकि जो है ना ये पुरुष पुरुष को टच कर रहा है फार्मिस्ट, ना कि भाई को। आपका ये तो होने का ही नहीं कॉमन, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question, question number four, दर्पण प्रतिबिंब। दर्पण प्रतिबिंब का मैं कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूं, जिन स्टूडेंट का क्लियर नहीं है और जिनका है उनका फास्ट डिवीजन होगा। सपोज करो ये है हमारा चार है, चार है, हमें दर्पण में कैसा दिखाई देगा, दर्पण में ना इस साइड पेन टच करो पलट दो, या आपकी लाइन जो कि तू पेन टच करके यहाँ पे होगी, ये वाला जो इसका ये फोर इधर को लिखट रही है हाथ, ये इधर हो जाएगा। दर्पण का कॉन्सेप्ट ये है। दूसरा एग्जाम्पल बताता हूँ मैं आपको, जैसे कि सपोज करो ये है, यहाँ पे पेन रखो पलट दो, जब आप पलटोगे ये क्या कैसे हो जाएगा, दर्पण में आपको ऐसे दिखाई देगा। सपोज करो नेक्स्ट थ्री लिखा हुआ है, थ्री दर्पण में कैसे दिखाई देगा, यहाँ पर पेन रखो पलट दो, ये आपका थ्री ऐसे दिखाई देगा। ये आपका दर्पण का कॉन्सेप्ट है। साथ के साथ मैं आपको वाटर का भी बताता हूँ, पानी का प्रतिबिंब या वाटर प्रतिबिंब पूछा जाता है, वाटर इमेज। यदि हम बात करते हैं वाटर की, मान लिया चार है, वाटर में चार कैसे दिखाई देगा, वाटर में यहाँ पे पेन रखेंगे तो ये चार दिखाई देगा जस्ट, लेकिन उल्टा हो जाएगा। और दर्पण में क्या होता है, दर्पण में यह पलट जाता है, बस ध्यान रखना। लेफ्ट राइट तो पलटता है आपका दर्पण में, और भाई टॉप बॉटम पलटता है आपका वाटर में। यदि आपके सामने ये त्रिशूल था, ये ऐसा हो जाता, सपोज करो तीन है, तीन कैसा हो जाएगा, तीन तीन ही रहेगा जी, चाहे आपका वो वाटर में चाहे जैसे मर्जी देख लेना, ऐसा ही रहेगा, जबकि मिरर में उल्टा हो जाएगा। चलो इस क्वेश्चन को करते हैं। हमारा क्वेश्चन क्या है, दर्पण में निर्मित सही प्रतिबिंब चयन कीजिए। देखो इसे मैं पूरा सोल्व करे बिना डायरेक्ट आंसर देने की कोशिश करूंगा। एक कॉन्सेप्ट और होता है दर्पण में, जो दर्पण में लास्ट की डिजिट होगी आपकी, लास्ट का अंक होगा, वो आपके आंसर का पहला होगा, इस बात का ध्यान रखना। इसका मतलब सबसे पहले तो मैं चेक करूंगा एन से स्टार्ट होगा और पी पे खत्म होगा, जो राइट आंसर होगा। एन से स्टार्ट होगा, पी पे खत्म होगा। देखो ऑप्शन नंबर ये तो वैसे ही रेस से बाहर हो चुका, ये तो आपका हो ही नहीं रहा क्योंकि पी से स्टार्ट हो रहा है। इसके बाद आपका ऑप्शन नंबर डी भी देखो गलत हो चुका क्योंकि ये भी पी से स्टार्ट हो रहा है। देखो दो चीज का पता चला।
लास्ट वाली डिजिट से आंसर स्टार्ट होगा, ऐसे देख लेना। 80 से 90 परसेंट क्वेश्चन आपको सोल्व करने की आवश्यकता नहीं होने की, डायरेक्ट आंसर मिल जाएगा। इसमें तो दो ऑप्शन है, ऐसे आ गए, कोई बात नहीं। चलो अब चेक कर लेते हैं। सबसे पहले एन, एन आपका उल्टा हुआ, दोनों में उल्टा है। इसके बाद आपका ओ, ओ बिल्कुल सेम ही बनेगा, क्योंकि ओ जैसे ही हम चेक करेंगे ना, जैसे ओ को चेक करेंगे वो बिल्कुल सेम दिखाई देगा। इसके बाद क्या है आपका आई, आई सेम दिखाई देगा, टी, टी सेम दिखाई देगा। टी के बाद इसमें क्या आ रहा है, सी आ रहा है, और इसमें क्या आ रहा है, यू. बस यही आपका गलत है, ये भी आपका गलत होगा। देखो सी कह रहा है चिल्ला चिल्ला के मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आगे चेक भी करने की आपको आवश्यकता नहीं है, आपको ऐसे ही प्रैक्टिस करनी है। यदि आप 25 में से 25 नंबर लेकर आना चाहते हो तो आपको ये है ना छोटी छोटी मगर मोटी बातें हैं जो कि आपकी एग्जाम में बहुत काम आने वाली है। बस पाप मत करना, पाप कैसे, जो गलती करनी है अभी करो, जो गलती करनी है अभी करो, एग्जाम में गलती करके पाप हमें नहीं करने, और न मैं आपसे पाप होने देने का, एग्जाम में गलती करने देने का। क्वेश्चन नंबर 5, कौन सी विकल्प आकृति निम्नलिखित आकृति श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगी? दी गई संयोजन का सही दर्पण प्रतिबिंब उत्तर विकल्प सी होता है। चलो अब क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में, लॉजिक क्या लग रहा है आपका? एक त्रिभुज है, थोड़ा डायग्राम थोड़ा क्लियर नहीं है, एक ही त्रिभुज है, त्रिभुज के बाद आपका ये एक वर्थ है, वर्थ के बाद एक ये ब्लैंक वर्थ है, फिर एक आपका मैं सिंबल बना के दिखा देता हूँ क्योंकि सही दिखाई नहीं दे रहा होगा। सबसे पहले तो ये वाली आकृति है पहले नंबर पे, इसके बाद आपकी दूसरे नंबर पर आकृति है ये डॉटेड वाली, इसके बाद तीसरे नंबर पर आकृति है ब्लैंक वाली, चौथे नंबर पर आकृति है आपकी आयत वाली, डबल डब्बे वाली आयत में ये अंदर कलर वाला है, पाँचवें नंबर पर आकृति है आपकी ये ऐसे वाली। अब इस वाली आकृति में क्या हो रहा है, क्योंकि स्क्रीन पर तो आपके सामने क्लियर दिखाई देगी, इस, इस आकृति में क्या हो रहा है, दूसरा, दूसरे वाली आकृति व तीसरे वाली, दूसरी और तीसरी, तीसरे चौथे पर जा रही है, दूसरी तीसरी, तीसरे चौथे पर जा रही है, दूसरी और तीसरी। देखो मैं दोबारा बता रहा हूँ आपको क्या हो रहा है इसमें लॉजिक। जो ये आपकी दूसरी आकृति है, ये तीसरी आकृति है, ये कहाँ पर जा रही है, ये तीसरे और चौथे पर जा रही है। ये वाली यहाँ की दूसरी और तीसरी आकृति अगले वाले डब्बे में तीसरे पर और चौथे पर जा रही है। ये आपकी दूसरी और तीसरी आकृति जब तीसरे चौथे पे जाएगी, ब्लैंक तो यहाँ पर आ जाएगा और चौथे पे ये डार्क वाला ये स्टार से यहाँ आ जाएगा। अब ये देख लो ये कौन कौन से में आपके, ये आपका किस किस में आपका ये ऑप्शन नंबर ए में तो आपका ये नहीं है, ऑप्शन नंबर बी में आपका है, ऑप्शन नंबर सी में भी है, ऑप्शन नंबर डी में भी है। अब ये देखिएगा जो पहले नंबर पर आकृति है वो सब में सेम है, इसमें स्टार था, इसमें स्टार था, इसमें गोला, इसमें गोला, तो इसमें क्या हो रहा है, इस वाले में आप इस वाली आकृति में जो ये, ये वाला है ना, ये वाला, ये वाला नंबर एक पर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में नहीं है, ऑप्शन नंबर डी में भी नहीं है, आपका ऑप्शन नंबर ये आपके सी में है। Right answer option number C.
Next question, question number six, paper cutting वाला कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। देखो सबसे पहले पेपर कटिंग के लिए एक ऐसा बॉक्स ले लेते हैं। यदि आपसे प्रैक्टिस आपकी अच्छी है तो अच्छी बात है, नहीं ए फोर साइज के पेपर के चार पार्ट करना, चार नहीं आठ पार्ट करना, और जैसे जैसे मोड़ के जा रहे हैं, मोड़ते हुए जा रहे हैं, ऐसे ऐसे मोड़ के देखना, लास्ट में जो सिंबल लगाना चाह रहे हैं वो सिंबल लगाना, राइट आंसर होगा। सबसे पहले इसने ऐसे मुड़वाया, मोड़ देते हैं, कोई बात नहीं, पेन चेंज करके चलूंगा मैं साथ के साथ। फिर मेरे पास ये वाली आकृति आई, फिर इसने क्या कहा कि ऐसे मोड़ो, फिर मेरे पास ये वाली आकृति आई, साथ के साथ में कलर चेंज कर चलूंगा, ये वाली आकृति आई। फिर इन्होंने क्या कहा, ऐसा मोड़ो। फिर मेरे पास कोई सी भी आकृति नहीं आई, सारा ही रफ हुआ। चलो ये वाली आकृति थी, ये वाली आकृति थी, यहाँ तक क्लियर होगा। इसके बाद क्या कहा गया, ऐसे मोड़ने के लिए कहा गया, और मेरे पास अंतिम अवस्था ये है। अब मैं आपको एक कॉन्सेप्ट बताना चाह रहा हूँ, और इसने क्या किया, यहाँ पर एक गोला लगवाया। चलो मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, जब भी कभी जब भी कभी पेपर कटिंग या कागज कागज कटिंग वाले में है, आपने जिस साइड से मोड़ा है, आपने इस साइड मोड़ा है, जब इसे ओपन करेंगे जो सिंबल यहाँ होगा वो इसके विपरीत होगा हमेशा। विपरीत बोले तो यदि इसका एरो इधर है ना, जब आप इसे ओपन करोगे, मान लीजिए ये एरो है, एक मिनट रुको, मान लिया सपोज करो ये एरो तीर का ऐसा था, जब आप इसे पेपर को दूसरी साइड ओपन ओपन करोगे तो ये एरो ना आपका दूसरी साइड ऐसा आएगा। इतनी बात ध्यान रखना, कभी भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होने का। ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, टफ से टफ भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होने का। इसने आपका एक गोला पर यहाँ गोला से यहाँ पर लगाया, ठीक है जी। अब जब हम पेपर ओपन करेंगे, एक तो ये यहाँ पे आना फिक्स है विपरीत में, ये तो गोला है इसमें तो विपरीत होने का नहीं है। जब जैसी दूसरी बार मैं ओपन करूंगा इस साइड, ये दोनों जस्ट कहाँ इधरली साइड होंगे, दोनों आपके कहाँ होंगे, दोनों आपके जस्ट एक यहाँ पर होगा। ध्यान रखना विपरीत होते हैं, ये तो थोड़ा क्लोज है इस वाली लाइन के तो ये क्लोज होगा, ये इस वाली लाइन से जितना दूर है ना ये इतना दूर बनेगा, ध्यान रखना बस। अब जैसे ही इसे तीसरी बार ओपन करेंगे, ये जितना इस लाइन के पास है इतना पास बनेगा, और ये जितना इस लाइन से दूर है वो उतना दूर बनेगा। मैं आंसर नहीं देखने का और ना मैं ऑप्शन देखने का, मैं अपने डायग्राम पे ध्यान दूंगा और अब मैं चेक करूंगा मेरे जैसा डायग्राम कौन सा ऑप्शन है। मेरे जैसा डायग्राम ऑप्शन नंबर बी नहीं है, ऑप्शन नंबर डी नहीं है, ऑप्शन नंबर सी नहीं है, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए। ऐसे ही आपको प्रैक्टिस करनी है, आपको ऑप्शन देखने की आवश्यकता ना पड़े, आपको सिर्फ इतना देखना पड़े कि मेरे वाला आंसर कौन से ऑप्शन में है, तब आपके 25 में 25 लाने से कोई नहीं रोक सकता। और देखो ऐसा कब होगा, ऐसा होगा सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से, अच्छे से प्रैक्टिस करते चलो। दिए गई आकर दिए गए चार शब्दों में से तीन में से एक निश्चित प्रकार की समानता है, समानता व्यक्त एक असंगत है, असंगत विकल्प का चयन कीजिए। क्वेश्चन नंबर सात में क्या दे रहा है, चार एक, चार में तीन एक जैसे हैं, एक इसमें अलग है, बताना है क्या, प्रशांति, संकुचन, ऐठन और आपका दौरा।
इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा, इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रशांति। ये तो आपके अलग अलग, ये तो एक ही चीज है, ये तो अकड़ वाले हैं। चलो जी, प्रशांति को छोड़कर शेष अन्य सभी ऐंठन, संकुचन और दौरा शरीर में ना होने वाली अनिच्छिक क्रियाएं होती है, इसलिए आपका right answer option number A हो जाएगा। Next question, question number eight, उस विकल्प आकृति का चयन कीजिए जो दी गई आकृति में प्रश्नवाचक। मैं आपको क्या बता के चला हुआ हूँ, ये डब्बा बनाओगे, बिल्कुल पहले डब्बा बना के ही चलेंगे हम, जिससे कि मुझे चेक ही ना करना पड़े, कोई डाउट ही ना रहे आंसर किया आने के बाद गलती है सही का, जब आपके सामने खुद आपके बनाया हुआ डायग्राम ऑप्शन बताएगा कौन सा हूं मैं। देखो ठीक है जी, इसके बाद क्या करेंगे हम, ये आकृति पूरी करने के लिए बोल रहे हैं, आकृति पूरी करते हुए साथ के साथ चलेंगे। एक लाइन तो थोड़ा सा टेपर से में ऐसी थी, एक लाइन टेपर में ऐसी थी। देखो इतनी ही आकृति से कितने ऑप्शन काट के मैं दिखाऊंगा आपको। ऑप्शन नंबर बी तो कह रहा है सर मैं तो ऐसा ही हूं ही नहीं, गलत। ऑप्शन नंबर डी तो अलग ही है, बिल्कुल गलत। देखो मजे की बात यह है, मैं पूरी भी आकृति बनाने की आवश्यकता मुझे नहीं पड़ने की। क्या इसमें ऊपरली साइड है ये पैर सा ए में? नहीं जी। राइट आंसर क्या है? सी। चिल्ला चिल्ला का कह रहा हूं मैं हूं सी, मैं हूं राइट आंसर। पूरी आकृति बनाए बिना ही लगा देना option number C. Next question, question number nine, ऐसे क्वेश्चन को टाइम वेस्ट ना करते हुए डायरेक्ट इसके निष्कर्ष पर पहुंचेंगे कि क्या पूछ क्या रहे हैं। इसको आपका ये लिख रहे हैं, इसको ये, तो इसको क्या लिखेगा। चलो अब देखते हैं एस, एस को लिखा आठ, एस आठ मतलब हाई स्कूल, एच, एस का विपरीत क्या होता है एच, इसका मतलब विपरीत है। ई को लिखा दो, आई को लिखा तीन, दो तीन, इसका मतलब क्या हो रहा है ए ई ए ई आई ओ यू को लिखा है one two three four five, और जो इसके इससे अलग जितने बचे हैं उनको विपरीत लिख दिया। चलो देखते हैं, टाइम वेस्ट ना करते हुए। पी, पी का विपरीत क्या होगा आपका, पी का विपरीत होगा ग्यारह। आर, आर का विपरीत क्या होगा नौ, सत्ताईस में घटा लेते हैं डिजिट, वो आते हैं विपरीत। ओ, ओ का विपरीत क्या होगा ए ए ई आई ओ यू चार। अब देखते हैं ग्यारह चौरानवे है क्या स्टार्टिंग में किसी के, इसमें है नहीं, ये तो आंसर नहीं है, इसमें भी नहीं, ये भी नहीं आंसर है, इसमें भी नहीं है, ये भी नहीं आंसर है। बस ग्यारह चौरानवे यही है, यही आंसर है। मैं आगे चेक ही नहीं करता। बस लगभग आपको पच्चीस में से तीन चार पांच क्वेश्चन में ये वाला पैटर्न लगाना है। तीन से चार क्वेश्चन डायरेक्ट आपको देखते ही पुलिस वाली निगाहों से डायरेक्ट सोल्व करने हैं, पता लगाना है कि आंसर गलत कौन से। आपकी जो टाइमिंग है पंद्रह मिनट पर बड़े आसानी तरीके से आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस। अब पुलिस वाला निगाह से इसे इसका आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट। क्या देखना है, ये वाली आकृति ये मुझे कौन सी डायग्राम में दिखाई दे रही है, इस वाले में तो ए, इसमें तो कहीं से कहीं तक भी नहीं है। इसके अलावा आपका बच्चा इसमें हो सकती है ये टेपर, इसमें टेपर होती लेकिन ये आगे जाकर मोटर इसमें भी नहीं है आपका। इसके बाद आपका कौन सा बचा, बी और डी। बी और डी में, इसमें बी वाले में ये यहाँ पे है क्रॉस नीचे बिल्कुल हो नहीं रहा, तो उसका मतलब आपका क्या हो जाएगा, बी में भी आपने सॉरी डी में भी आपकी आकृति है नहीं। अब बचा क्या आपका, बचा आपका अकेला बी, तो बी में ही आकृति है। Right answer option number B. Next, एक निश्चित धनराशि के लिए 10% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज से दो वर्ष के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर कितना होगा? अब मैं आपको देखो डायरेक्ट बता देता हूँ, विदाउट फॉर्मूला निकालते कैसे हैं। दस प्रतिशत का अंतर होगा साधारण ब्याज, देखो थोड़ा सा पेन तो चलाना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा थोड़ा। साधारण ब्याज होगा आपका दस दस बीस, बीस प्रतिशत, जबकि जो चक्रवृद्धि ब्याज होगा ना दस गुना दस बटे सौ होगा, बस अंतर है जी बस ये एक प्रतिशत। इसका एक प्रतिशत निकाल दो, इसका कितना निकाल दोगे, दस गुना दस बटे सौ, आपका एक प्रतिशत निकाल दोगे, अंतर आ जाएगा डायरेक्ट। जब हम क्या करेंगे, चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर कितना दे रखा है इसने, अच्छा सात सौ बत्तीस दे रखा है, एक प्रतिशत का मान कितना दे रखा है सात सौ बत्तीस पूछा गया तो धन पूछा गुना सौ कर दो, दो जीरो बढ़ा दो, तिहत्तर हजार दो सौ आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका कौन सा हो जाएगा, तिहत्तर दो सौ, ऑप्शन नंबर ए। ये बात समझ में आई नहीं आई होगी, मैं समझा कर जाऊंगा, बिना समझाए नहीं जाने का। देखो होता क्या है, जब आप साधारण ब्याज निकालते हो जिसे बोलते हैं सिंपल, तो क्या होता है, जितनी आपकी दर होती है आर इंटू जो आपका समय होता है वो गुना होती है R into two, R into T, इसे बोलते हैं आर टी, जो कि आपका कहाँ से निकलता, निकल कर आते हैं, मूलधन गुना दर गुना समय बटे सौ से निकल कर आते हैं, हमेशा आर टी निकालना। अब मैं बात करता हूँ, जैसे कि इसमें दस था, पहले साल दस, दूसरे साल दस, दस दस बीस प्रतिशत के हिसाब से इसमें साधारण ब्याज मिला था। अब बात करते हैं चक्रवृद्धि ब्याज की, पहले साल तो दस मिलेगा ही, दूसरे साल भी दस मिलेगा, लेकिन जो पहले साल दस था उसका भी तो दस प्रतिशत मिलेगा, उसका दस प्रतिशत एक हो जाएगा, तो ये टोटल आपका चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, आपका टोटल इक्कीस होगा। तभी तो डिफरेंस बीस और इक्कीस में एक का रहा था। इसलिए डायरेक्ट अलग अलग नन निकालते हुए कोई सा भी आपका क्वेश्चन हो, कुछ भी आपकी दुनिया की दर हो, क्या करोगे, जो आपकी दर दे रखी है, मान लिया सपोज करो बीस देता दर, बीस गुना बीस बटे सौ करते हैं, चार डिफरेंस आता हमेशा। मान लिया पच्चीस देता तो six point two five difference आता, यही आपका पैटर्न होता है। Next question, question number twelve, उस विकल्प, उस विकल्प का चयन कीजिए जिसकी आकृति सी से वही संबंध है जो कि आकृति बी का आकृति ए से है। चलो इसमें लॉजिक क्या लगा हुआ है, हमें थोड़ा सा पकड़ना पड़ेगा इस क्वेश्चन को कि देखते हैं हम आंसर इसका कैसे लगा सकते हैं। अब देखते हैं जो आपका पहले नंबर पे है वो अगली वाली आकृति में क्या हुआ है, विपरीत हुआ है, ये वाला ये आपका है, तो हमारा आंसर में नंबर एक तो ये त्रिशूल पहले वाले डब्बे के पहले ही कॉर्नर में बनेगा। अब इसके अकॉर्डिंग मैं देखता हूँ आपका किस किस में आपका ये बना हुआ है, नीचे साइड था, अब कहाँ चला जाएगा ये, ऊपर की साइड चला जाएगा आपका, ऊपर की साइड तो सब में है जी, गजब। इसके बाद क्या हो रहा है आपका, जो आपका ये, ये वाला कॉर्नर वाला है ये दिशा चेंज कर रहा है, फिर ये सीधा है, तो अब किधर होगा ये, अब आपका ये, अब आपका ये इधर होगा, कौन से वाला, ये कॉर्नर वाला। अब कॉर्नर वाला ये, ये वाला ये कहाँ है, देखो इसमें भी है, इसमें भी है। एक तो ऑप्शन नंबर डी कट गया आपका, अभी तीन बच रहे हैं, चलो कोई बात नहीं। इसके बाद आपका ये एस था, ये जस्ट पलटा, ये है, ये अब क्या हो जाएगा, सीधा खड़ा हो जाएगा। खड़ा हो जाने का मतलब ये हो जाएगा, कौन कौन से में आपका, आपका इसमें, इसमें तो ये डबल वाला आ रहा है, ए और सी में बचा आपका। चलो अब देखते हैं और लॉजिक क्या लगा हुआ है, इसमें जी था, इसमें जी था, इसमें बिल्कुल इसके जैसा आ जाएगा। राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित चार आकृतियों में से तीन में एक विशिष्ट प्रकार की समानता, एक असंगत है, असंगत का चयन कीजिए। अच्छा जी, इसमें दोनों अलग अलग दिशा में, अलग अलग दिशा में, अलग अलग दिशा में, जबकि इसमें एक ही दिशा में है। Right answer option number D. Next, उस विकल्प आकृति का चयन कीजिए जो उसका आकृति सी से वही संबंध है, जो कि आकृति बी का आकृति ए से आपका संबंध है। चलो देखते हैं आकृति ए बी सी डी में क्या क्या समानता दे रखी है। अच्छा जी, दिखाई दे, दे, दिखाई दे चुका है हमें। जिस प्रकार ना देखो, ए आकृति के मध्य का भाग आकृति बी में दर्पण प्रतिबिंब है। ए, ए वाली का ये मध्य का भाग बी वाली में दर्पण प्रतिबिंब है। उसी प्रकार क्या होगा, सी आकृति के मध्य का भाग आपका ये वाला डी वाली की, डी वाली के <clears throat> उसमें दर्पण का प्रतिबिंब होगा। तो इसके अकॉर्डिंग राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, इसका दर्पण प्रतिबिंब। देखो हटा दूं उसको मैं, समझाया हुआ है आपको, ये है ऐसा करके, इसका ये डब्लू सा इधर बनना, दर्पण में डब्लू सा इधर नहीं बन जाएगा क्या, ये उल्टा signature. Right answer option number C. Next question, question number पंद्रह, ये आपका पासे वाला ऑप्शन क्वेश्चन है, ओपन डाइज वाला। देखो आपको मैं कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूं, जिन स्टूडेंट का है तो अच्छी बात है, जिसका नहीं है मैं बार बार करूंगा, जितनी बार क्वेश्चन आएगा उतनी बार करूंगा, क्योंकि मैं आपकी गलती एग्जाम में नहीं होने देने का। यहाँ पर कर लो, जितनी बार कर लो गलती, ये आपका दो, ये आपका तीन, ये आपका मान लिया सपोज करो एक, कभी भी एक के विपरीत दो नहीं होने का, दो के विपरीत तीन नहीं होने का, तीन के विपरीत एक नहीं होने का। जो आपको सतह पर सामने दिखाई दे रही है डिजिट, वो एक दूसरे के विपरीत कभी भी नहीं हो सकती है। इसके अलावा देखो अब ओपन डाइज की बात हुई है, कभी भी यू के विपरीत जेड नहीं होने का, जेड के ओ नहीं होने का, ई के विपरीत ए नहीं होने का, ई के विपरीत आई नहीं होने का, आपस में आप बराबर बराबर पड़ोसी विपरीत नहीं होते, इस बात का ध्यान रखना बस। क्या क्या आ रहे हैं, ई वाले फलक के विपरीत फलक पर कौन सा होगा। अब देखते हैं, एक छोड़कर क्या होता है, विपरीत होता है। अब हमें पता है ए के विपरीत ई, ए ये नहीं होने का आपका, ये भी नहीं होने का, ए के विपरीत कौन सा होगा, ए के विपरीत जाहिर सी बात है ओ होगा। ठीक है जी, रब कर देते हैं, दोबारा लिखते हैं, ए के विपरीत कौन सा होगा आपका, ओ होगा। चलो इसके बाद ई के विपरीत आई नहीं होने का, ए नहीं होने का, ओ नहीं होने का, तो ई के विपरीत क्या होगा आपका, ई के विपरीत आपका होगा यू, और आई के विपरीत क्या होगा आपका, आई के विपरीत क्या होगा आपका, क्या बचा जेड। अब किसके पूछा, ई वाले फलक के विपरीत क्या है, यू, यू आपका right answer option number D. Next question, question number सोलह, कौन सी विकल्प आकृति निम्नलिखित आकृति श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगी। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखो कार थी, ये फूल सा था, और आपका कार थी, ये फूल सा था, और ये आपका मेडल था। फिर क्या हुआ, आपकी कार बीच में आ गई, आपका ये फूल सा गायब हो गया, मेडल बचा। ऐसे ही करके क्या हो रहा है, जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं आकृति चेंज होती जा रही है, एक गायब हो रही है। अब लास्ट वाली आकृति आपकी क्या है, ये आयत है, ये आपका त्रिभुज सा है, और ये आपका जो है कैमरा टाइप में जो रेडियो होती है वो है। अब क्या होगा, इसमें से आपकी एक आकृति गायब होगी तो आपका जो एक त्रिभुज और कैमरा सा बचेगा, एक नई आकृति आ जाएगी। नई आकृति के अकॉर्डिंग आपकी कार वाली नहीं होने की, ये वाला पहले इस्तेमाल हो चुकी, ये इसका मतलब ही नहीं है, डबल तीर वाली आ गई, right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह, पंद्रह से नब्बे और अट्ठारह से क्या होगा। पंद्रह से नब्बे बनाने के लिए पंद्रह छिकी नब्बे और अट्ठारह छिका आपका एक सौ आठ, लेकिन एक सौ आठ ऑप्शन में नहीं है, तो उसने क्या, क्या लॉजिक लगाया, पंद्रह को डिवाइड किया है तीन से, कितना है आपका पाँच, पाँच में फिर क्या किया है गुना पंद्रह किया है, पंद्रह पंजे पिछहत्तर में पंद्रह जोड़ा है तब जाके नब्बे आया है। ये लॉजिक तो बहुत ही कम बच्चे लगा पाएंगे एग्जाम में, देखो सच्चाई तो यही है। तब अट्ठारह वाले में क्या होगा, अट्ठारह को तीन से डिवाइड करेंगे छः, छः की गुना करेंगे कहीं में, छः की गुना करेंगे अट्ठारह में, प्लस अट्ठारह जोड़ देंगे, एक सौ छब्बीस राइट आंसर आ जाएगा option number A. Next question, विपरीत बताना है पासे में। पासे में विपरीत बताने के लिए क्या पूछा है, एक पासे की चार भिन्न भिन्न स्थितियां बी अक्षर के विपरीत बताया। सबसे पहले पासे में मैं आपको बताया हुआ है कॉमन चेक करेंगे, इसमें देखो थोड़ा आपको क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है, कॉमन चेक करेंगे। कॉमन किस किस पासे में देखेंगे, पासे नंबर बी में, पासे नंबर दो में और तीन में। दो में क्या है आपका पासे नंबर जो आपका दूसरे नंबर का है उसमें क्या है, मैं आपको बना के दिखा देता हूँ जिन स्टूडेंट को क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है। बी थोड़ा डार्क है ये, सी प्रिंट ऐसा ही आया था आपका, ये डी, ये तो आपका दूसरे नंबर का है, और तीसरे नंबर का जो आपका है सी, सी ई और डी, ये था आपका पासे नंबर <clears throat> दो व तीन। अब ये देखते हैं जो कॉमन होता है उससे ही उठा लेते हैं हम। कॉमन क्या है, डी, डी जो जिसके सामने है वो उसका विपरीत, बी के विपरीत क्या आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सी नहीं आने का, चलो चेक कर लेते हैं दोबारा। डी डी सी सी आपका ये गलत बन गया, ये भी थोड़ा मिसप्रिंट सही दिखाई दे रहा है मुझे, दोबारा बना देता हूँ। पासे नंबर, पासे नंबर दो व पासे नंबर तीन से ना जो सतह है वो कॉमन लेंगे। पासे नंबर दो में क्या है, अच्छा बी है आपका, ये पासे नंबर ये आपका बी है, बी के बाद ये आपका सी है, ये आपका डी है। पासे नंबर आपका कौन सा है, पासे नंबर दो तो आपका ये रहा, और पासे नंबर तीन कौन सा होगा, इसमें सी है यहाँ पर, और यहाँ पर इसमें ई है, और यहाँ पर आपका क्या है, डी है, ठीक है जी। अब हमें दिखाई दे रहा है D D E E C C. अब बी के सामने बताना है, बी के सामने आपका क्या आ जाएगा, बी के सामने डायरेक्ट आपका ई आ जाएगा, सी डी कॉमन है, जो बचा आपका वो उसके सामने, बी के सामने क्या आ जाएगा, E. Right answer option number शायद डी में ही है, E. Next question, question number उन्नीस, क्या हो रहा है, चार आकृति जैसी, एक ऐसे, एक आपको अलग बतानी, इसका त्रिभुज एरो एक साइड, त्रिभुज एरो एक साइड, त्रिभुज एरो एक साइड, ये आपकी अलग हो जाएगी, त्रिभुज एरो अलग अलग side. Next question, question number बीस, कीट, कीट एंटोमोलॉजी, चट्टानों, कीटों का अध्ययन एंटोमोलॉजी का कहलाता है, और चट्टानों का अध्ययन क्या कहता है ये बताना है, ये बोल, इसे बोलते हैं theology. Next question, question number twenty one, ऐसे क्वेश्चन को यदि आपकी प्रैक्टिस जबरदस्त है तब इसे अटेम्प्ट करना है, अन्यथा सेकंड राउंड के लिए इसे छोड़ देना है, क्योंकि टाइम लेगा, प्रैक्टिस अच्छी होगी डायरेक्ट आंसर आएगा, अन्यथा आप दो से तीन मिनट भी दे सकते हो और आपको छोड़ के दोबारा नेक्स्ट क्वेश्चन पर भी जाना पड़ सकता है। चलो इसका निकालने का तरीका बताता हूँ मैं। ऑप्शन नंबर ए और option number, option number D को छोड़ के चलते हैं, बी और सी से चेक करते हैं। चलो सी से चेक करते हैं सबसे पहले, ठीक है, नहीं बी से कर लेंगे। चलो क्या करेंगे, जो आपकी ये डिजिट है ये तो आपकी बराबर है, यहाँ पर बराबर है आपका, ये बराबर है, बराबर नौ। चलो डिजिट तो आपकी निगाह यहाँ होनी चाहिए, सिंबल चेंज होते रहनी चाहिए। जैसे कि एक सौ छिहत्तर माइनस, माइनस की जगह क्या रखेंगे हम, भाग, माइनस की जगह रखेंगे भाग सोलह प्लस तैंतीस गुना छः, भाग की जगह क्या रखेंगे माइनस दो सौ बराबर नौ आएगा या नहीं आएगा अभी चेक कर लेते हैं। जब वन सेवेंटी सिक्स को हम सोलह से डिवाइड करेंगे, सोलह एकम सोलह, सोलह एकम सोलह, ये आपका आया सोलह, इतने का मतलब आया आपका ग्यारह, ग्यारह के बाद आपका छिहत्तर अठारह एक सौ अस्सी, छिहत्तर अठारह अठारह, एक सौ अस्सी अठारह कितने होते हैं आपके एक सौ अट्ठानवे, ठीक है जी। ये सिंबल किस चीज़ का था, प्लस का था, माइनस ये आपका कितना था आपका दो सौ बराबर नौ, अट्ठानवे में से दो सौ गए कितने बचे आपके दो, माइनस ग्यारह में से घटा दो नौ, राइट, राइट आंसर आपका। सही तरीके से जोड़ना चाहते हो सही तरीके से जोड़ लो, वो तो मुझे पता था ऐसा हो जाएगा। देखो ये आपके दो सौ है, ये कितने आपके, ये आपके एक सौ अट्ठानवे और ग्यारह कितने होंगे आपके दो सौ नौ, दो सौ नौ में से दो घटा दो तब भी बात वही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस, चार उन्नीस इकतालीस में जो लॉजिक लग रहा है इनमें से कौन से ऑप्शन में वो लॉजिक होगा वही आपका राइट आंसर होगा। लॉजिक क्या लगा रहा है, चार गुना चार सोलह, चार गुना चार सोलह प्लस तीन बराबर उन्नीस, फिर क्या लगा रखा है उन्नीस गुना दो अड़तीस प्लस तीन इकतालीस। अब क्या है, जो कि तू उस संख्या की गुना करके तीन जोड़कर आया, फिर दोबारा दो गुना करके जोड़कर जो भी आएगा वही आपका आंसर। जैसे कि आपका पंजो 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 पच्चीस तीन कितने होते हैं अट्ठाईस, अट्ठाईस की गुना में करेंगे दो में, आता नहीं, पंजो पंजो इसके बाद आठ का अठोटो चौंसठ, चौंसठ में तीन जोड़ दोगे सड़सठ, सड़सठ की गुना करेंगे दो में, सड़सठ की गुना दो में करेंगे कितना होता है सड़सठ गुना दो नहीं आता पड़ा कोई बात नहीं, छह दूनी बारह, एक सौ बीस, सात दूनी चौदह, एक सौ बीस चौदह, एक सौ, एक सौ बीस चौदह, एक सौ चौंतीस, और मैं तीन जोड़ दोगे एक सैंतीस, यही राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। प्रैक्टिस का गेम है बच्चों बस। एक पाँच दस सत्ताईस अट्ठावन एक सौ तिरपन तीन सौ चालीस के बाद यहाँ पर क्या आएगा। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इनका डिफरेंस देखेंगे, कितने का डिफरेंस है, चार का, फिर आपका पाँच का, फिर आपका कितने का है सत्रह का, फिर आपका एक सौ अट्ठावन तक कितने का है इकतीस का, फिर आपको एक सौ तिरपन तक कितने हैं पचानवे का, फिर तीन सौ चालीस तक कितने का है आपका एक सौ सतासी का। लेकिन ऐसा कहाँ तक लॉजिक लगा लेंगे, अब क्या तुक्का थोड़ा लगाएंगे। जब पहली लाइन से आपको आंसर नहीं पता चलता, डिफरेंस का नहीं पता चलता, दूसरी से पता चलेगा, यदि फिर दूसरी से भी नहीं पता चलता तो तीसरी से पता चलेगा। अब देखते हैं यहाँ से चार और पाँच हुआ, चार, चार से पाँच हुआ, चार की गुना दो में की आठ में से तीन घटाया पाँच, फिर आपका पाँच से सत्रह हुआ, पाँच की गुना क्या में करी तीन में पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह में से दो घटाया सत्रह, फिर सत्रह की गुना की दो में सत्रह दूनी चौंतीस में से तीन घटाया, फिर आपका चौदह सत्रह दूनी चौंतीस में से तीन घटा दिया, कितना हुआ आपका इकतीस, फिर इकतीस गुना दो करा, इकतीस गुना तीन किया, कितना होता है आपका तिरानवे प्लस दो जोड़ दिया पचानवे, फिर पचानवे की गुना क्या में करी दो में, पचानवे दूनी कितने होते हैं नौ दूनी अठारह और पाँच दूनी दस, अठारह दस एक सौ नब्बे में से तीन घटा दिया एक सौ सतासी, अब एक सौ सतासी गुना तीन में हो जाएगी और प्लस दो जोड़ोगे कितना होगा आपका पाँच सौ तिरसठ, और ये पाँच सौ तिरसठ आपके तीन सौ चालीस में जुड़ जाएंगे, ये हो जाएगा आपका नौ सौ तीन। एक बार प्रैक्टिस करके देख लेना, यही आंसर आएगा। Next question, question number twenty four, विकल्प का चयन कीजिए। बस ये वाला देखना मुझे, ये वाला, ये बॉडी बिल्डर सा और ये कौन से मैं बॉडी बिल्डर देखते हैं बस। आप तो पुलिस में लग-, पुलिस में कांस्टेबल बनने वाले, चोर को तो देखते ही पकड़ना है आपको। बॉडी बिल्डर देखो, दिखाई दे रहा है कहीं बॉडी, बॉडी बिल्डर ये वाला, ऑप्शन नंबर ए में हमें बॉडी बिल्डर कहीं से कहीं तक भी दिखाई नहीं दे रहा है। ऑप्शन नंबर बी में बॉडी बिल्डर दिखाई दे रहा है, हाँ जी सब दिखाई दे गया। ये रहा देखो बॉडी बिल्डर, ये रहा देखो बॉडी बिल्डर, ये वाला आगे तक नहीं जाना मुझे, ये तक जाना, बस पतंग नहीं बनानी इसकी। राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। Next question, question number twenty five, तीन सात अठारह चालीस पिछहत्तर एक सौ सत्ताईस एक सौ अठानवे दो सौ बानवे चार सौ पंद्रह फाइव सिक्स नाइन। ठीक है, इसमें आपको बताना है अगले स्थान पर क्या आएगा। अब देखते हैं इसमें लॉजिक क्या लगा हुआ है। पहले कितने का अंतर है, चार का, फिर सात से कितना हुआ अट्ठारह ग्यारह का, फिर कितना हुआ आपका अठारह बाईस चालीस, फिर कितना हुआ पिछहत्तर पैंतीस चालीस पिछहत्तर, फिर आपका एक सौ सत्ताईस बावन बावन का अंतर, फिर आपका एक सौ अट्ठानवे तक कितना बढ़ जाएगा इकहत्तर, फिर आपका चौरानवे बढ़ रहा है, फिर आपका कितना बढ़ रहा है एक सौ तेईस बढ़ रहा है, फिर आपका कितना बढ़ रहा है एक सौ चौवन बढ़ रहा है। भाई ये लॉजिक ऐसे ही लगता जाएगा, जैसे ही आप आगे इसमें लॉजिक लगाओगे सेकंड लाइन में जाकर आपको पता चलेगा। लास्ट में आगे क्या होगा आपका, लास्ट में यहाँ पे वन नाइन्टी वन बढ़ेगा, जो कि आप फाइव सिक्स नाइन में जोड़ोगे सेवन सिक्स जीरो आपका राइट आंसर हो जाएगा सात सौ साठ। ऐसी आपको जी के, सॉरी, ऐसी आपको रीजनिंग की प्रैक्टिस करनी है, अच्छे से से प्रैक्टिस करनी है। वीडियो अच्छी लगी है लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.